दोस्तों, वैष्णवी ऑर्गेनिक डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पशुपालक कैलेंडर के बारे में शुरुआत करने जा रहा हूँ, जो जनवरी से लेकर दिसंबर तक के कैलेंडर के मतलब सुझाव है। हर महीने में कैसे पशुपालन को करना चाहिए। पशुपालकों के लिए कुछ आवश्यक सुझाव है, पशुपालक कैलेंडर के द्वारा मैं बता रहा हूँ। पशु आवास साफ सुथरे ऊंचे स्थान पर एवं हवादार होना चाहिए। साथ ही आवास की दिशा ऐसी हो कि आवास में पूरे दिन सूर्य की रोशनी पड़ती रहे। मल मूत्र तथा जल निकासी की समुचित व्यवस्था हो। पशुओं की उत्पादकता एवं प्रजनन क्षमता बनाए रखने के लिए उसे संतुलित आहार देना चाहिए, अर्थात सूखा चारा, हरा चारा एवं दाना मिश्रण सम्मिलित रूप से देना चाहिए। पशुओं को प्रतिदिन खनिज मिश्रण तथा नमक देना चाहिए। साथ ही दुधारू पशुओं को कैल्शियम अवश्य देना चाहिए। पशुओं के लिए हरे चारे के रूप में रबी फसल, बरसीम, लूसर्न, जई, सरसों इत्यादि इत्यादि के जिसकी बुआई अक्टूबर से दिसंबर तक की जाती है तथा खरीफ फसल मक्का, बाजरा, ज्वार, एम पी चेरी आदि जिसकी बुआई मार्च से अगस्त तक की जाती है, लगानी चाहिए। विपरीत परिस्थिति अर्थात जब हरे हरे चारे का अभाव हो तो उसे संग्रहण करके रखना चाहिए। दोस्तों, संग्रहण अथवा साइलेज चारे के अचार के रूप में करना चाहिए। चारा संरक्षण के लिए मक्का, बाजरा, ज्वार, बरसीम, लूसर्स, लूसर्न, जई उपयुक्त फसल है साइलेज के लिए। पशुओं को अंत परजीवी से बचाने के लिए कृमिनाशक दवा का प्रयोग अवश्य करना, प्रयोग प्रत्येक माह अथवा वर्ष में कम से कम दो बार बरसात से पूर्व या बरसात के पश्चात अवश्य करना चाहिए। बाह्य परजीवी से बचाव हेतु पशुपालक को साफ सुथरा एवं सूखा रखना चाहिए तथा समय समय पर बाड़े में सफेदी कराए एवं पशुशाला के फर्श पर चूने फिनाइल के घोल का प्रत्येक सप्ताह छिड़काव करें। पशु के शरीर को भी कीटनाशक दवा जैसे मैं मैलाथियान, डेटामेथ्रिन, साइपरमेथ्रिन टू मिली प्रति लीटर पानी में से धोना चाहिए। मच्छर के प्रकोप से बचाने के लिए बाड़े में शाम को धुआं अवश्य करना चाहिए। पशुओं को संक्रमण, संक्रामक रोग मुख्यतः खुरपका, मुंहपका, गलघोटू, जहरबाद, एंथ्रेक्स, ब्रुसलेसिस, पीपीआर, एंटोरेक् रैक्सेमिया इत्यादि से बचाव का टीकाकरण अवश्य करवाना चाहिए। खुरपका मुँहपका पहला टीका चार माह की उम्र में, दो से चार माह के उम्र में सप्ताह के बाद बूस्टर पश्चात प्रत्येक छः माह पर सामान्य मार्च, अप्रैल एवं दिसंबर, अक्टूबर में अवश्य करवाना चाहिए। गलघोटू पहला टीका छः माह के उम्र में, तत्पश्चात प्रत्येक वर्ष बरसात से पूर्व मई जून में अवश्य करवाना चाहिए। जहरबाद पहला टीका छः माह की उम्र के पश्चात प्रत्येक वर्ष बरसात के पूर्व मई जून में अवश्य करवाना चाहिए। एंथ्रेक्स पहला टीका छः माह के छः माह के उम्र के पश्चात प्रत्येक वर्ष बरसात से पूर्व मई जून में करवाना चाहिए। ब्रुसलेसिस सिर्फ सिर्फ मादा गौ वंश में चार से नौ माह की उम्र में लगाना चाहिए। पीपीआर बक जो होता है वो पशु पशुओं के लिए आवश्यक नहीं है, वो बकरियों में ज़्यादातर इस्तेमाल होता है रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए। पशु गर, गर्म गर्म पशुओं को पशु चिकित्सक के सलाह पर कृत्रिम गर्भाधान कराएं। भैंस को गर्भित करने के लिए करने का उचित माह अक्टूबर से दिसंबर तथा फरवरी से मार्च होता है। थैंक यू, धन्यवाद। अगला है जनवरी पशुपालक कैलेंडर का एपिसोड नेक्स्ट वीडियो में आएगा। थैंक यू, धन्यवाद। वैष्णवी।